कई सोशल मीडिया यूजर्स एक वेबसाइट लेटेस लॉज का 29 अक्टूबर 2020 का एक आर्टिकल शेयर कर रहे हैं इस आर्टिकल के मताबिक जम्मू कश्मीर को संयुक्त राष्ट की अनसुल्जे विवादो यानि अन्रिजॉल्ट डिस्प्यूट्स की लिस्ट से हटा दिया गया है इसमें आगे यूनाइटेड निशन्स में पाकिस्तान के राजदूत अमजद हुसैन का बयान भी कोट किया गया है इस आर्टिकल को ट्विटर पर काफी शेयर किया जा रहा है बाटपा समर्था गौरपुरधान और अभिनेता परेश रावल ने भी ये दावाश शेयर किया असल में ये गलत खबर दस साल पहले भी चर्चा में आई थी इंटरनेट पर जब हमने ढूंडा तो The Hindu, NDTV और The Economic Times के आर्टिकल्स मिले इन सभी में लगभग एक जैसा ही कॉंटेंट है ये सारी रिपोर्ट्स PTI यानी Press Trust of India की General Assembly Session 2010 के बारे में रिलीज की गई एजेंसी कॉपी पर आधारित थी हमने लेटेस लॉज के आर्टिकल्स की The Hindu के आर्टिकल्स से तुलना की और पाया की दोनो 94 फीजदी तक मेल खाते हैं अगर लियाउट स्टाइल को छोड़ दें तो The Hindu और Economic Times के आर्टिकल एक जैसे हैं वहीं NDTV की रिपोर्ट थोड़ी लंबी है और इसमें United Nations में UK के राजदूर Mark Lyle Grant को भी कोट किया गया है असल में उस वक्त हुआ ऐसा था कि 2010 की General Assembly में Mark Grant ने लंबे समय से चले आ रही खींस्तान वाली परिस्थितियों का जिक्र करते हुए Middle East, Cyprus और Western Sahara का जिक्र किया था यहां तक कि उन्होंने उस वक्त नेपाल और गिनी बिसाओ का भी जिक्र किया था जहां United Nations ने उस वक्त हाल ही में हस्त्रशेप करना शुरू किया था इस पर वहां मौझूद पाकिस्तान के प्रतिनिधी अमजद हुसैन सियाल ने कहा ग्रांट ने अपने लंबे वक्त से चली आ रही विवादो वाली बात में जम्मू कश्मीर के मसले को जगे नहीं दी अमजद हुसैन की ये बात ही वो वज़े मालूम पड़ती है जिसके चलते भारती मीडिया ने 2010 में ये खबर चलाई कि सही उफ्तराश्ट की विवादों वाली लिस्ट से जम्मू कश्मीर मसले को निकाल दिया गया है उन्होंने ये भी बताया कि मीडिया में 2010 में छपे आर्टिकल्स का कॉंटेक्स उस मौके से लिया गया है जब जेनरल असेंबली में सेक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट सौपी जा रही थी ओल्ट न्यूस को उन्होंबर 2010 को जारी की गई प्रेस रिलीज भी मिली जिसमें मार्गरांड का पूरा अड्रेस दिया गया है 12 नूमबर 2010 की प्रेस रिलीज में पाकिस्तान के अमजद हुसैन की कही गई बात दिखती है इन दोनों दस्तावेजों में कहीं भी किसी भी ऐसी विवादों की लिस्ट का जिक्र नहीं था जो युनाइटेड नेशन्स के पास मौजूद हो Alt News के संयुक्त राष्ट से जुड़े सूतर ने एक और महतुपूर चीज बताई उन्होंने बताई कि Security Council में जम्मो कश्मीर का कोई एजेंडा है ही नहीं वहाँ जो एजेंडा है वो है इंडिया पाकिस्तान का और डॉक्यूमेंट्स में इसे नाम दिया गया है और इसके बारे में भी आखरी बार आधिकारिक रूप से साल 1965 में कोई मीटिंग हुई थी Security Council के Public Domain में उपलब एक डॉक्यूमेंट के अनुसार भारत पाकिस्तान के नाम वाले किसी भी मसले पर साल 1971 में आखरी बार बातचीत हुई थी ये वो साल था जब भारत पाकियूद के बाद इस पाकिस्तान अलग होकर बांगला देश बन गया था इस मौके पर आधिकारिक दस्तावेजों में जो एंट्री हुई थी वो the situation in the India-Pakistan subcontinent नाम से हुई थी हमारे सूत्र ने हमें बताया कि इस लिस्त में वो सारे मसले हैं जिन पर कभी न कभी कोई बात हुई है और जो अभी भी एक्टिव है और इस लिस्त में हर बार इंडिया-Pakistan का मुद्दा जुड़ जाता है क्योंकि हर साल पाकिस्तान जनवरी में एक खत लिखकर इस मुद्दे को लिस्त में रखे जाने की दरख्वास्त करता है Security Council के नियमों के अनुसार दोनों पक्षों में एक भी पक्ष ऐसा कोई खत लिखता है तो उस मुद्दे को लिस्त में रखा जाता ही है यानि कुल मिलाकर साल 2010 में United Nations की एक प्रेस रिलीज में मौजूद बातों को गलत तरीके से देखा गया और भारती मीडिया ने उसे इस तरह से छापा कि संयुक्त राष्ट की विवादों की लिस्त से जम्मू कश्मीर का मसला हटा दिया गया है और इस घलत खबर को 10 साल बाद 6 साल पहले चुनी गई मोधी सरकार की उपलब्द बताकर शेयर किया जा रहा है